अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कि बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि काबे शरीफ के अंदर नमाज होती है तो उस नमाज को लाइव टेलीकास्ट दिखाते हैं, वो स्क्रीन पे शो करा देते हैं या फिर टेलीविज़न पर वो नमाज लाइव टेलीकास्ट होती है। तो अब सवाल ये है कि जो लाइव टेलीकास्ट नमाज हो रही है उसकी इक्तिदा करना कैसा है, उसके पीछे namaz padhna Kaisa Hai। यानी मिसाल के तौर पर टीवी में कोई नमाज लाइव टेलीकास्ट दिखाया जा रहा है, उसके अंदर नमाज हो रही है, तो टीवी को दूसरे कमरे में रखकर उसकी आवाज़ तेज़ करके और दूसरे कमरे में उस आवाज़ के पीछे इक्तिदा करना, उस आवाज़ के पीछे अपनी नमाज पढ़ना कैसा है। तो इसका जवाब ये है कि लाइव टेलीकास्ट मतलब दूसरी जगह नमाज हो रही है, उस नमाज की इक्तिदा किसी दूसरी जगह में करना ये दुरुस्त नहीं है। इस तरीके से इक्तिदा दुरुस्त नहीं होती और नमाज भी नहीं होती। इसलिए कि इक्तिदा के दुरुस्त होने के लिए जो शर्त है वो इत्तिहाद मकान भी एक शर्त है, यानी इत्तिहाद मकान का होना ज़रूरी है, ये शर्त है। अगर मकान का इत्तिहाद नहीं है यानी जगह का एक होना, अगर जगह एक नहीं है तो इक्तिदा दुरुस्त नहीं होगी। तो जो आप टेलीविज़न पर जो इक्तिदा करोगे जिस नमाज की, तो जिस नमाज की आप इक्तिदा करोगे टेलीविज़न पर, टीवी पर जिसकी इक्तिदा करोगे वो नमाज कहीं और हो रही होगी, लेकिन यहाँ आप अपने घर बैठकर नमाज अदा करोगे तो जगह अलग अलग हो गई, वहाँ कहीं और नमाज हो रही है, आप इक्तिदा कहीं और कर रहे हो, तो मकान जो है, दोनों जगह जो है वो अलग अलग है, तो इसलिए इक्तिदा सही नहीं है। इक्तिदा के सही होने के लिए ज़रूरी शर्त है कि मकान का भी इत्तिहाद होना ज़रूरी है, मकान भी एक होना चाहिए। अब यहाँ पर आप ये सवाल पैदा हो सकता है, लोगों के जहनों में ये सवाल पैदा हो सकता है कि जब कहीं इज्तिमा होता है तो इमाम तो कहीं और होते हैं लेकिन स्क्रीन लगा दी जाती है, तो उस स्क्रीन की इक्तिदा करते हैं लोग। तो इसका जवाब यही है कि चाहे कितना ही बड़ा मजमा हो लेकिन इज्तिमे के अंदर या चाहे कितना बड़ा मजमा हो उसके अंदर मकान एक होता है, तो उस मकान के एक होने की वजह से वहां पर इक्तिदा सही हो जाती है, वहां पर नमाज दुरुस्त हो जाती है। और जब आप टेलीविज़न पर, टीवी पर किसी दूसरी जगह की इक्तिदा करोगे तो वहां पर मकान इत्तिहाद नहीं है, वहां पर जगह एक नहीं है, इसलिए इक्तिदा भी दुरुस्त नहीं है। तो इसलिए अगर कोई टेलीविज़न की इक्तिदा करना चाहे तो इक्तिदा करना दुरुस्त नहीं है और इस तरीके से नमाज नहीं होगी। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद है कि वीडियो आप सबको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक करें और शेयर करें। तो इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।